आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बिल्कुल अलग तरीके से Mirchi Ke Pakode बनाने की वीडियो। तो ये देखिए कितने बढ़िया Mirchi Ke Pakode बनके तैयार हुए हैं, एकदम अलग तरीके से है और बहुत ही बढ़िया बनके तैयार होते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं कितने क्रिस्पी और बहुत इसकी अच्छी फिलिंग है अंदर जो मैंने अंदर भरी है। तो एक पीस आपको काट के दिखा रही हूँ मैं, देखिए कितना बढ़िया अंदर से ये फिलिंग इसके अंदर है जो कि बच्चों को भी बहुत पसंद आएगी। तो यहाँ पे हमारे देखिए सारे Mirchi Ke Pakode जो हैं वो बनके तैयार हैं और देखने में जितने अच्छे हैं उतने खाने में क्रिस्पी भी हैं और बहुत टेस्टी भी हैं। तो वीडियो को चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं इसमें हमें क्या-क्या चीज़ें चाहिए बनाने के लिए। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए मैंने 500 ग्राम ये बड़ी वाली मोटी वाली हरी मिर्च ली है जो तीखी नहीं होती है। इसे हम भरवा मसाले के लिए भी यूज़ करते हैं और बहुत सारी मिर्ची का सालन वगैरह भी यूज़ होता है इसको बनाने के लिए। तो यहाँ पे देखिए मिर्ची को यहाँ से मैंने इसका जो है ये डंठल वाला पार्ट जो है वो काट दिया है और इस तरीके से हम ये जो छिलके छीलने वाला चाकू होता है ना, इस तरीके से इसके जो अंदर के जो बीज है ना वो निकाल लेंगे, वो हमें ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से मिर्ची को खाली कर लेते हैं अंदर से पूरे तरीके से, सारी मिर्ची को इसी तरीके से खाली करना है। देखिए इस तरीके से अब सारी मिर्ची मैंने खाली कर ली है, इसको साइड में रखती हूँ। और यहाँ पे मैंने उबले हुए चार आलू लिए हैं, इनको अच्छे से मैश कर लेते हैं और इसके बाद इसमें कुछ ऐड करेंगे हम मसाले। तो यहाँ पे मैं इसको देखिए एक चम्मच से इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। अब यहाँ पे मैं डालने वाली हूँ कुछ मसाले। तो यहाँ पे एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डाला है, आधा चम्मच धनिया पाउडर डाल रहे हैं इसके अंदर। तो आधा चम्मच इसमें मैं डाल दूँगी आमचूर पाउडर और नमक डालेंगे यहाँ पे हम स्वाद के अनुसार। और इसी के साथ यहाँ पे जो है मैं डालने वाली हूँ एक चौथाई चम्मच ऑरिगेनो या पिज़्ज़ा सीजनिंग भी आप डाल सकते हैं। एक चौथाई चम्मच इसमें चिली फ्लेक्स डाल देंगे तो बहुत ही बढ़िया फ्लेवर इसमें हम डाल रहे हैं जो कि चटपटा लगेगा। और इसके बाद इसमें मैंने हरा धनिया डाला है फ्रेश कटा हुआ। अब अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे, मसाले को हम अच्छे से मिक्स करके तैयार कर लेते हैं। अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ बच्चों का फेवरेट चीज़, तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ मोज़रेला चीज़। तो यहाँ मैं डाल रही हूँ तीन चार जो मुट्ठी है ना, तीन चार बड़े चम्मच यहाँ पे मोज़रेला चीज़ डाल रही हूँ। आप जितनी मर्ज़ी डाल सकते हैं यहाँ पे। तो बस इसको अब अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद जो है फिलिंग तैयार हो जाएगी। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब ये फिलिंग तैयार है। आप इसमें फ्रेश कटे हुए सब्जियाँ भी डाल सकते हैं, वो भी बहुत अच्छी लगेगी। उनको भी बारीक बारीक काट के आप इसमें डाल सकते हैं। अब देखिए मिर्ची जो है वो तैयार है, हमने पहले से तैयार करके रखी थी। अभी जो फिलिंग है ना इसके अंदर अब भरना शुरू करेंगे। तो अच्छे से इसमें से हम दबा दबा के ना इसको अच्छे से भरेंगे ताकि जो ये फिलिंग है ना अंदर तक अच्छे से चली जाए।
तभी जो है मिर्ची फिर के पकौड़े खाने में मज़ा आएगा। फिर अगर अंदर तक अच्छे से नहीं भरेगी तो फिर वो खाली खाली रहेगा। तो यहाँ पे देखिए इसी तरीके से सारे भर के तैयार करेंगे। अब यहाँ दो कप बेसन लिया है, एक चौथाई चम्मच हल्दी लिया है और हम यहाँ पे ले रहे हैं नमक। एक चौथाई चम्मच ही नमक लिया है मैंने और अच्छे से मिक्स करके इसका एक बैटर तैयार कर लेना है। बैटर जो है वो ना ज़्यादा पतला होगा और ना ही ज़्यादा गाढ़ा होगा, मीडियम कंसिस्टेंसी का होना चाहिए बैटर। तो यहाँ देखिए मैं थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका एक अच्छे सा बैटर तैयार कर रही हूँ। तो बैटर आपको दिखा देती हूँ किस तरीके का होना चाहिए। अब देखिए अच्छे से मिक्स कर लिया। अब इसमें एक चौथाई चम्मच मैं यहाँ पे डाल रही हूँ अजवाइन। पकौड़े में अजवाइन का फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है तो वो भी यहाँ पे मैं डाल दूँगी। और देखिए मैंने अच्छे से बैटर को मिक्स कर लिया है, देख सकते हैं इस तरीके का यहाँ पे जो है फिरते फिरते कलर चेंज हो जाएगा। अब एक पिंच मैं यहाँ पे डाल रही हूँ बेकिंग सोडा। तो बेकिंग सोडा डालने से ना पकौड़े बहुत अच्छे फूले फूले बनेंगे और देखने में भी अच्छे लगेंगे। अच्छे से मिक्स कर लिया। अब यहाँ पे देखिए मिर्ची जो है हमारी भरी हुई वो तैयार है। अब इस तरीके से ना इसको कट कर लेंगे, बिल्कुल अलग तरीके से यहाँ पे हम बना रहे हैं। तो आई, आप इस तरीके से इसको बनाइएगा, बहुत अच्छे लगेंगे देखने में तो। तो यहाँ पे और खाने में तो टेस्टी है ही ये। तो बस यहाँ पे इस तरीके से काट लेते हैं और जहाँ तक यहाँ पे फिलिंग जा सकती थी वहाँ तक मैंने भरा। और देखिए थोड़ा सा फिलिंग यहाँ पे कम लग रहा है मुझे, तो इसके अंदर मैं अभी थोड़ी सी फिलिंग और भर लूँगी। इस तरीके से यहाँ पे फिलिंग भर लेना है और इसी तरीके से सारे जो मिर्ची है उसको मैं काट के तैयार कर लूँगी। तो देखिए बिल्कुल अलग तरीका है और देखने में अच्छी लगेंगी। और यहाँ पे देखिए इस तरीके से बनाएंगे तो एकदम लगेगा कि जैसे आप पनीर के पकौड़े बना रहे हैं या किसी और के, क्योंकि ये तल के इस तरह से लगेंगे। अब यहाँ पे देखिए मैं जो इसमें फिलिंग जहाँ तक नहीं गई है वहाँ पे मैं इसको दोबारा से फिल कर दूँगी इससे, ताकि अच्छे से फिल हो जाए। यहाँ पे अभी देखिए सारे तैयार कर लिए हैं मैंने और देखिए फिलिंग कितनी बढ़िया से यहाँ पे फिलिंग भरी है इसमें। अब तलते हैं इसको। तो यहाँ पे तलने के लिए देखिए मैंने एक दो ड्रॉप डाला है, तेल हमारा गर्म हो गया है। अब यहाँ पे तलने के लिए जो बैटर है ना उसको पहले अच्छे से मिक्स कर लिया है और तलने के लिए इसे हम ना मीडियम हीट पे फ्राई करेंगे, मीडियम टू हाई हीट पे फ्राई करेंगे। ये देखिए इस तरीके से डिप करते हुए डालते जाएंगे तो बहुत बढ़िया पकौड़े और क्रिस्पी पकौड़े बनके तैयार होंगे। मैं आपको दिखा दूंगी। अभी देखिए कितना बढ़िया ये देखने में लग रहा है। अब इसको पलटना शुरू करते हैं। डालने के कुछ सेकंड रुक जाए, उसके बाद इसको पलटना पलटना शुरू करें और एक अच्छा सा कलर आने तक पकौड़ों का फिर हम इसको निकाल लेंगे। तो यहाँ पे देखिए इसको अच्छे से मिक्स करते जाना है और पकौड़ों को तलते जाना है। ये देखिए इस तरीके से।
तो देख सकते हैं कितने बढ़िया से पकौड़े यहाँ पे तल रहे हैं और बेसन भी इन पे अच्छे से कोट हुआ है। तो बस यहाँ पे एक अच्छा सा कलर आ जाए तब तक इनको हम फ्राई करेंगे। तो बस यहाँ पे देखिए कितने फूल गए हैं पकौड़े, देखिए लग रहा है ना जैसे पनीर के पकौड़े हैं, बिल्कुल अलग तरीके से बनाया है मैंने। और आप भी इसको आज ही ट्राई करें क्योंकि मिर्ची जो है ना वो अच्छे से मिल रही है बाज़ार में। और यहाँ पे देखिए अब ये पकौड़े जो है ना वो बनके तैयार हो गए हैं। चलिए इनको निकाल लेते हैं। और यहाँ पे देखिए पकौड़े जो है ना वो मैं निकाल रही हूँ, कितना अच्छा कलर आ गया है। तो बस अब इसी तरीके से सारे पकौड़े ना हम बना के तैयार करेंगे और तल लेंगे। तो यहाँ देखिए सारे हम निकाल लेते हैं और पकौड़े देखिए कितने बढ़िया से फ्राई हुए हैं, एकदम कलर इनका कितना बढ़िया आ चुका है। तो इसी तरीके से सारे पकौड़े जो हैं वो निकाल लेते हैं और बना के तैयार कर लेते हैं। आप इन्हें गर्मा गर्म सर्व करिए किसी भी चटनी के साथ, हरी या लाल चटनी के साथ। देखिए अलग तरीके के हैं और बच्चे भी इन्हें पसंद से खाएंगे क्योंकि ये जो मिर्ची होती है ना वो तीखी नहीं होती है। अब यहाँ पे देखिए इसी तरीके से मैं सारे जो है पकौड़े बना के तैयार कर रही हूँ फटाफट से। आप इसकी फिलिंग में जो है ना पिज़्ज़ा वाली फिलिंग भी भर सकते हैं, जैसे कि फ्रेश काट के आप इसमें सब्जियाँ डाल दें और जो भी आप पिज़्ज़ा में पसंद करते हैं तो वो बारीक बारीक काट के आप सब्जियाँ इसमें डाल सकते हैं। अगर उनको हल्का सा ब्लांच कर लें और उसका पानी एकदम निकाल के फिर डालें तो भी, और इसमें सारी पिज़्ज़ा की जो सीजनिंग होती है वो डाल दें, सारे सॉसेस डाल दें तो वो भी बहुत बढ़िया बनेगी। तो यहाँ देखिए सारे पकौड़े जो है बनके तैयार हो गए हैं, बहुत ही बढ़िया यहाँ पे देखिए पकौड़े बनके तैयार हुए हैं। और ये देखिए लास्ट वाला जो पीछे का पार्ट था मिर्ची का वो भी तैयार है यहाँ पे। और कितना बढ़िया से देखिए प्लेट में दिख रहा है ये। तो एक जो पकौड़ा है मैं आपको दिखाती हूँ काट के कि ये कैसा लग रहा है। देखिए अंदर से देखिए कितना बढ़िया ये देखने में लग रहा है। ये फिलिंग बराबर से जैसे दिख रही थी जब हमने उसको कट किया था तो फिलिंग भी बिल्कुल बराबर से अंदर अच्छे से भरी थी। और यहाँ पे पकौड़े आप गर्मा गर्म सर्व करें, ये देखिए गर्मा गर्म मैं इसको सर्व करा है यहाँ पे। इसको आप मीठी या लाल या हरी चटनी के साथ इसको खाइए, बहुत टेस्टी लगते हैं। चाहे आप इनको सैंडविच के अंदर भर के खा सकते हैं, एक अलग तरीके का आपका जो है सैंडविच वाला पकौड़ा बन के तैयार हो जाएगा। तो रेसिपी यहाँ बन के तैयार है। तो I hope आपको रेसिपी पसंद आई हो। तो चलिए फिर मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टिल then bye.